हेलो चैम्पियंस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपकी Mirza madam और आज हम पढ़ने वाले हैं class 10th English unit 1.4 be smart. Be smart का मतलब होता है होशियार बन जाओ, जल्दी से होशियार बनो, ठीक है। ये जो बी स्मार्ट लेसन है ना, ये एक्चुअल में एक महान व्यक्ति ने दी हुई स्पीच है, जिसे इस लेसन के रूप में टेंथ के बच्चों के लिए उनकी पुस्तक में दिया हुआ है। और इस वक्त टेंथ के ही बच्चों को इसकी ज़्यादा ज़रूरत होती है, मतलब एक अच्छे से मोटिवेशनल की ज़रूरत होती है बच्चों को। इस लेसन में बहुत अच्छा मैसेज और मोटिवेशन दिया हुआ है। आप सभी को भी तो इस वक्त, अ, मोटिवेशन की ज़रूरत है, क्योंकि आप सब इस साल अपनी लाइफ का सबसे बड़ा युद्ध लड़ने वाले हो। पूछो क्या? टेंथ का एग्ज़ाम भाई। अरे आप सब बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हो, सबसे बड़ी और पहली लड़ाई अपनी ज़िंदगी की। और ये जो बोर्ड एग्ज़ाम होता है ना टेंथ का, इसकी बिल्कुल भी हल्के में मत लेना इसको। ये यू टर्न पॉइंट होता है लाइफ का। इस एक एग्ज़ाम पर आपका फ्यूचर और करियर दोनों डिपेंड होते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। बी स्मार्ट, होशियार बनो। Champions aren't made in gyms. Champions जो होते हैं, विजेता जो होते हैं, जो कभी नहीं हारते, वो कहाँ बनते हैं? वो बनते हैं, वो जिम में नहीं बनते हैं। पहली बात, वो जिम में नहीं बनते हैं। जिम यानी ऐसी जगह जहाँ पर हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, जहाँ पर हम एक्सरसाइज करते हैं, वर्जिश वगैरह करते हैं ना, वहाँ पर चैम्पियंस नहीं बनते, बिल्कुल भी नहीं बनते वहाँ पर चैम्पियंस। मेहनत करने वाली जगह पर, गधा मजदूरी करने वाली जगह पर थोड़ी ना चैम्पियंस बनते हैं, ठीक है। Champions are made from something they have deep inside them, a desire, a dream, a vision. अब जिम में चैम्पियंस नहीं बनते तो कहाँ बनते हैं मैडम? कोई जगह होगी ना जहाँ से चैम्पियंस बनकर आते हैं, तो वो जगह ये है कि वो अपने ही अंदर के डिज़ायर यानी एक दृष्टि, उनका एक अलग नज़रिया, और ड्रीम एक सपना, और विजन कुछ करने की इच्छा, विजन मतलब, अ, नज़रिया और, अ, डिज़ायर मतलब इच्छा, सॉरी उल्टा हो गया था, डिज़ायर मतलब कि इच्छा और विजन यानी नज़रिया, दृष्टि। उनके अंदर ही क्या होता है, एक अलग नज़रिया होता है, एक सपना होता है उनका, और एक अलग दृष्टि होती है, एक अलग इच्छा होती है उनकी कुछ कर दिखाने की, ठीक है। वो लोग क्या बनते हैं, चैम्पियंस बनते हैं।
They have to have the skill and the will. उनके पास क्या होना चाहिए? एक हुनर और एक हौसला होना चाहिए। एक हुनर स्किल यानी किसी चीज़ में महारत हासिल करना एंड the will मतलब विल मतलब होता है इच्छा शक्ति, हौसला, ठीक है। उनके पास होना ही चाहिए, एक हुनर होना चाहिए और एक इच्छा शक्ति होनी ही चाहिए। But the will must be stronger than the skill. लेकिन जो विल है, हमारी इच्छा शक्ति, हौसला हमारा, वो हमारी स्किल से, हमारे कौशल, हमारे हुनर से ज़्यादा मजबूत होना चाहिए। हमारी इच्छा शक्ति, हमारा हौसला हमारे हुनर से ज़्यादा मजबूत होना चाहिए। Successful professionals thrive in the same manner. जो सक्सेसफुल प्रोफेशनल्स होते हैं ना, सफल पेशेवर, इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जो सक्सेसफुल प्रोफेशनल होते हैं वो भी इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं। कोई डिज़ायर लेके, मतलब कोई इच्छा लेके, कोई सपना ड्रीम लेके, कोई विजन, कोई नज़रिया लेके, इसी तरह तरीके से वो क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। We all have natural talents. हम सभी के पास क्या है, प्राकृतिक परिभा प्रतिभाएँ हैं, प्राकृतिक प्रतिभाएँ हैं। मतलब कि हमारे पास पहले से हमारे हर किसी के अंदर ना एक ना एक हुनर ज़रूर होता है, जो हर किसी के अंदर होता है एक हुनर, उसको पहचानना ही है ना हमारे ज़िंदगी का मकसद होता है। और जो हुनर हमारे अंदर होता है ना, हमें वो करने में बहुत दिलचस्पी होती है। If we use that talent to set our goal in life, we can easily get success in life. If अगर वी यूज़ हम इस्तेमाल करेंगे that talent उस हुनर को to set our goal in life, अपने जीवन के जीवन के लक्ष्य को सेट करने के लिए, मतलब अपने जीवन के मकसद को, ज़िंदगी के मकसद को बनाने के लिए अगर हम उस टैलेंट का यूज़ करेंगे तो we can हम कर सकते हैं easily get the success in life. हम आसानी से सफलता को अपनी ज़िंदगी ज़िंदगी में प्राप्त कर सकते हैं। We shall not achieve our goals if we do not take action to achieve them. हम तब तक हमारे जो मकसद है ना उसको अचीव नहीं कर सकते, मतलब उसको प्राप्त नहीं कर सकते, उसको पा नहीं सकते, उस मकसद को जब तक नहीं पा सकते अगर हम if we अगर हम do not take action to achieve them, मतलब कि उसको पाने के लिए हम अगर जब तक कोई एक्शन नहीं करते हैं, मतलब कि कोई काम नहीं करते हैं उसे पाने के लिए, मेहनत नहीं करते हैं, तो हमें मिलेगा भी नहीं, ठीक है। यही इस बात में समझाया गया है। देखो भाइयों और बहनों, पहले पैराग्राफ में क्या समझाया गया है विजेता जिम्स में नहीं बनते, गधा मजदूरी वाली जगहों पर नहीं बनते। विजेता अपने ही अंदर की इच्छा, सपनों और दुनिया दुनिया को अलग नज़रिए से देखने की असलियत से, सलाहियत से बनते हैं। विजेता के पास हुनर और हौसला दोनों होना चाहिए। किसी काम को सबसे बेहतर तरीके से करने का हुनर भी होना चाहिए और उस काम को पूरा करने की इच्छा शक्ति भी होनी चाहिए। लेकिन जो हमारी इच्छा शक्ति है, जो हमारा हौसला है कुछ कर दिखाने का, वो हमारे हुनर से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, ज़्यादा मज़बूत होना चाहिए, ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए। सफल पेशेवर, सफल लोग इसी तरीके से आगे बढ़ते हैं। हम सभी में प्राकृतिक प्रतिभाएँ होती हैं, हमारे पास कुछ ना कुछ हुनर होता है। अगर उस हुनर का इस्तेमाल अपने लक्ष्य को निर्धारित करने के लिए करेंगे तो हम अपने जीवन में आसानी से सफल हो सकते हैं। हम अपने लक्ष्य को, अपने मकसद को तब तक प्राप्त नहीं कर पाएँगे जब तक हम उसे प्राप्त करने के लिए कोई कदम नहीं उठाएँगे या कोई कोशिश नहीं करेंगे उसे हासिल करने के लिए, तब तक वो सफलता, वो सक्सेस हमें नहीं मिलेंगी। ठीक है, तो अगर हमें सफलता और सक्सेस चाहिए ही चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा? उसे पाने के लिए हमें फर्स्ट स्टेप तो उठाना ही पड़ेगा, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। ठीक है, सेकंड पैराग्राफ की तरफ चलते हैं। Setting goals has two valuable assets, a sense of originality and a stepping stone to illuminate the path. Setting goals, लक्ष्य को निर्धारित करने में, हैज़ टू वैल्यूएबल एसेट्स, दो मूल्यवान संपत्तियाँ होती है। लक्ष्य को निर्धारित करने में दो मूल्यवान संपत्तियाँ होती है। पहली अ सेंस ऑफ ओरिजिनलिटी, असलियत को पहचानने का हुनर, असलियत को पहचानने का एहसास, और दूसरा क्या, stepping stone to illuminate the path, रास्ते को रोशन करने वाला कदम उठाना। ठीक है, रास्ते को रोशन करने वाला कदम उठाना। ये दो हमारे पास क्या होते हैं, मूल्यवान संपत्तियाँ होती है लक्ष्य को निर्धारित करने में। पहला होती है असलियत को पहचानना और दूसरा रास्ते को रोशन करने के लिए कदम उठाना।
Goals put one at the helm of life, pursuing the acknowledge a better future situation. Goals put, हमारे लक्ष्य क्या करते हैं, रखते हैं, one at the helm of life मतलब कि जीवन में जीवन में आगे बढ़ने का विश्वास। एट the helm of मतलब एट the helm of का मतलब होता है इन चार्ज ऑफ, उनकी देखभाल में। गोल्स की देखभाल में क्या होता है, हम pursuing them acknowledge a better future situation, हम क्या कर सकते हैं, जीवन के शीर्ष पर एक लक्ष्य रखा जाता है, उनका अनुसरण करना, उन्हें स्वीकार करना भविष्य के लिए बेहतर होता है, हमारे भविष्य की परिस्थितियों के लिए बेहतर होता है। परसुइंग का मतलब होता है अनुसरण करना और एक्नॉलेज का मतलब होता है स्वीकार करना। क्या हमारे बेटर फ्यूचर सिचुएशंस को, मतलब कि हमारे भविष्य की परिस्थितियों को बेटर करने के लिए। They help to steer a course of life rather than simply drifting along and letting things happen. They help to, वो हमारी सहायता करते हैं, वो हमारी मदद करते हैं। टू स्टीर, स्टीर का मतलब होता है चैनलाइज, चुनौती, चुनौतियों भरा। अ कोर्स ऑफ लाइफ मतलब कि पैदा होने से मरने तक हम जो काम करते हैं ना, उन चुनौतियों को के लिए हमें क्या करते हैं, वो मदद करते हैं। रेदर देन, रेदर देन का मतलब होता है उसके बजाय simply drifting along and letting things happen. Drifting along यानी आगे बढ़ना और लेटिंग थिंग्स हैपन मतलब चीज़ों को होने देना। हमारे जो लक्ष्य, हमारा जो मकसद होता है वो क्या करता है, हमें हम मरने से लेके जीने से लेके मरने तक के हम जो चुनौतियाँ हमारी ज़िंदगी में आती है ना, उनमें हमारी मदद करता है उन चुनौतियों से लड़ने में, और उसकी बजाय वो क्या करता है, हमें आगे बढ़ते रहने और चीज़ों को होने देने की क्षमता हमारे अंदर आ जाती है। देखिए सेकंड पैराग्राफ में क्या हो रहा है, सेकंड पैराग्राफ में ये बताया जा रहा है कि लक्ष्य निर्धारित करने में दो मूल्यवान संपत्तियाँ होती हैं। पहली असलियत को पहचानना और दूसरी रास्ते को रोशन करने वाला कदम उठाना। घर के आसपास जो हम सुरक्षित रास्ता बनाते हैं ना, वो रास्ता जिन पत्थरों से बनता है उसे कहते हैं स्टेपिंग स्टोन। यहाँ पर दिया हुआ है स्टेपिंग स्टोन, ठीक है। उसे घर के आसपास जो हम सुरक्षित रास्ता बनाते हैं ना, उनमें जो पत्थर यूज़ होते हैं उन पत्थरों को क्या कहते हैं, स्टेपिंग स्टोन।
मकसद जीवन के पत्थरों में से एक है और उनका अनुसरण करना, उन्हें स्वीकार करना भविष्य में आने वाली परिस्थितियों के लिए बेहतर होता है। पैदा होने से लेकर मरने तक ना चीज़ें हम चुनौतित करते हैं, जो चीज़ें हम चुनौतित करते हैं, चैलेंज करते हैं, उसमें ये तय किए हुए मकसद हमारी मदद करते हैं। उसकी बजाय, इसके बजाय भी हमें आगे बढ़ना, बढ़ते रहना चाहिए और चीज़ों को घटित होने देना चाहिए, मतलब चीज़ों को होने देना चाहिए। हम, हमें सिर्फ अपने मकसद पर फोकस करना चाहिए। ठीक है, थर्ड पैराग्राफ की तरफ चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। Setting goals may appear easy. Setting goals मतलब कि मकसद बनाना मे अपीयर इजी, आसान हो सकता है, आसान लग सकता है, बट लेकिन फॉर सम कुछ चीज़ों में इट इज़ क्वाइट चैलेंजिंग. ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। Fear of failure may be avoided in the absence of any goals. किसी मकसद में अगर हम होते हैं ना, अगर किसी मकसद के बगैर, एब्सेंस ऑफ एनी गोल्स मतलब किसी मकसद के बगैर हम क्या कर सकते हैं, फियर ऑफ फेलर मतलब फेल होने के डर को हम अवॉइड कर सकते हैं, टाल सकते हैं। आफ्टर ऑल, आखिरकार, one has to decide what one wants to achieve in the end. एक हमें ये डिसाइड करना ही पड़ेगा हाँ कि हमें आखिर में क्या चाहिए, क्या प्राप्त करना चाहते हैं हम आखिर में, ये हमें ए, एक ना एक दिन डिसाइड करना ही होगा। To accomplish goals, expert recommended a five step approach. Accomplish का मतलब होता है पूरा करना। गोल्स को, मकसद को पूरा करने के लिए एक्सपर्ट्स, महारथी क्या करते हैं, महारथी लोगों ने पांच तरह के नज़रिए को बताया है। Recommended a five step approach मतलब पांच तरी, तरीके के नज़रिए को बताया है महारथी लोगों ने। ठीक है, देखते हैं अब वो तरीके क्या है। स्मार्ट गोल्स, स्मार्ट गोल्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपने अपने लक्ष्य की एक स्पष्ट रूपरेखा बनाई हो जिसमें आपके लक्ष्य को बेहतर ढंग से समझाया गया हो कि क्या करने की ज़रूरत है, कैसे करना है और किसे या किसके द्वारा करना है। ये सारी प्लानिंग करके जब हम कोई मकसद बनाते हैं, जब हम कोई लक्ष्य बनाते हैं तो उसे कहते हैं smart goals. Okay, are a methodology. Methodology का मतलब होता है कार्य प्रणाली। Methodology of thinking, methodology of thinking यानी कार्य प्रणाली, सोचने की कार्य प्रणाली, प्लानिंग करना, ठीक है। That helps people reach success. वो क्या करते हैं, मदद करते हैं ये सोचने की कार्य प्रणाली हमें क्या करती है, सो, मदद करती है लोगों को सफलता तक पहुँचने के लिए। रीच, रीच यानी पहुँचना। स्मार्ट स्टैंड्स फॉर, यहाँ पर है ना स्मार्ट का अब फुल फॉर्म बताया गया है। S for specific, M for measurable, A for achievable, R for realistic और टी फॉर टाइम बाउंड, ठीक है। स्पेसिफिक का मतलब होता है विशिष्ट, मेजरेबल का मतलब होता है जिसे गिन सके, मतलब औसत दर्जा, दर्जे का। अचीवेबल का मतलब होता है प्राप्त, हासिल किया हुआ। रियलिस्टिक का मतलब होता है असलियत को पसंद करना, असलियत को जानना। और टाइम बाउंड का मतलब होता है वक्त का पाबंद, ठीक है। Next paragraph, smart goals have a specific rubric. विशिष्ट एक हमारे पास क्या होता है, स्मार्ट गोल क्या के पास क्या होते हैं, इस स्पेसिफिक मतलब कि विशिष्ट रब्रिक यानी कि गाइडलाइन, विशिष्ट गाइडलाइन होती है, ठीक है। देखते हैं आगे। स्पेसिफिक विशिष्ट involves identifying a specific area for improvement. Improvement के लिए, आगे बढ़ने के लिए ये क्या करता है, शामिल करता है। क्या शामिल करता है, identifying a specific area, specific area किसी ख़ास जगह को ढूंढना, मतलब पहचानना, किसी ख़ास जगह को पहचानना अपने आगे बढ़ने के लिए, अपने इम्प्रूवमेंट के लिए, अपनी तरक्की के लिए किसी ख़ास जगह को पहचानना, ये स्पेसिफिक में शामिल होता है। विशिष्ट अलग तरीके से कुछ करना। The more specific the area, जितना अलग तरीके की जगह होंगी, मतलब जितनी विशिष्ट जगह होंगी, the more refined the achievement of one's goal can be. जितनी अलग तरीके से जगह होंगी ना, उतने ही अलग तरीके, उतना ही रास्ता, उसका मतलब क्या हो रहा है साफ साफ, रास्ता जितना ज़्यादा विशिष्ट होगा, रास्ता जितना ज़्यादा विशिष्ट होगा तो लक्ष्य की, किसी लक्ष्य की प्राप्ति उतनी ही अधिक बेहतर होगी।
जितना विशिष्ट रास्ता हम चुनेंगे उतना ही ज़्यादा हम, हमें हमारा मकसद बेहतर तरीके से मिलेगा। It make makes it easier to set parameter and work towards the goals. ये क्या करता है? ये स्पेसिफिक विशिष्ट तरीका क्या करता है? It makes it easier, इसे आसान बनाता है टू सेट पैरामीटर्स, मतलब पैरामीटर को सेट करने के लिए। पैरामीटर क्या होता है? किसी चीज़ को नापने के लिए इस्तेमाल होता है पैरामीटर। तो क्या नापना है? हमारे मकसद के लिए हमें कितना टाइम लगेगा ना, ये नापना है। And work towards the goals, और हमारे मकसद के लिए काम करने के लिए हमें क्या करता है, ये इजी बनाता है, आसान बनाता है। फॉर एग्जांपल, उदाहरण के तौर पर, किसी मिसाल के तौर पर, इफ़ अगर it is building a house, अगर कोई हमें हाउस मतलब घर का काम करना है, बिल्डिंग का काम कर, बिल्डिंग बनानी है, what exactly is the capacity required and how long can it stretch. तो इसके लिए हमें असल में कितनी क्षमता, मेहनत हमें करनी पड़ेगी और ये काम कितनी देर तक चलेगा, ये हमें किस से पता चलेगा? स्पेसिफिक से पता चलेगा, किसी विशिष्ट तरीके से पता चलेगा, अंदाज़ा लगाना मतलब, ठीक है। मेजरेबल, मेजरेबल मतलब कि जिसे हम गिन सकते हो या फिर औसत दर्जे का इसका सही मतलब होता है, ठीक है। Quantifying goals provide specific ways to track progress against goals. इसका मतलब ये होता है क्वांटिफाइंग गोल्स लक्ष्यों का प्रमाणीकरण प्रदान करता है, ठीक है। ये quantifying goals provide specific ways to track progress मतलब कि लक्ष्यों का प्रमाणीकरण प्रदान करता है to track progress against goals. To track का मतलब होता है ले जाना, लक्ष्यों के विरुद्ध प्रगति को ट्रैक ले जाने के लिए ये क्या करता है, हमें प्रमाणीकरण प्रदान करता है। This makes it easy to benchmark performance throughout the goal period. लक्ष्य की मुद्दत, गोल पीरियड मतलब लक्ष्य की मुद्दत। ये क्या करता है, this make it easy, ये इसे आसान बनाता है। टू बेंच मार्क, बेंच मार्क का मतलब होता है जज करना, performance through the goals period, उस गोल पीरियड मतलब कि मकसद की मुद्दत कि, कि एक साल में ये गोल पूरा करना है या दो साल में पूरा करना है, इसको क्या करता है, ये जज करता है और आसान बनाता है। Including areas to improve, including areas to improve का मतलब होता है सुधार की जगह भी शामिल करता है, इम्प्रूव आगे बढ़ने की जगह भी ये क्या करता है, शामिल करता है। व्हाइल प्लेइंग, जब हम खेल रहे होते हैं, क्या? फुटबॉल, जब हम फुटबॉल खेल रहे होते हैं one's exact role and position has to be clearly defined. हमें एक एग्जैक्ट रोल मतलब कि हमें कौन सा रोल करना है, कीपर बनना है, किकर बनना है, क्या बनना है हमें फुटबॉल खेलते वक्त, यह हमें पहले ही बता दिया जाता है और किस जगह पर खड़ा खड़ा होना है यह हमें क्लियरली डिफाइंड पहले ही साफ साफ बता दिया जाता है। तो ये मेजरेबल का मतलब भी ऐसा ही होता है कि हमें जैसे हम फुटबॉल खेलने में हमें साफ साफ बता दिया जाता है कि आपको क्या करना है है ना, आपको किस रोल, कौन सा रोल प्ले करना है और आपको कहाँ खड़े होना है, ये हमें पहले ही बता दिया जाता है। वैसे ही मेजरेबल का यूज़ होता है, हमें पहले ही समझ में आ जाता है कि हमें कितने देर तक पढ़ना है, तो दो घंटे पढ़ना है, तीन घंटे पढ़ना है, ये सब हमें पहले ही समझ में आ जाता है। अचीवेबल, अचीवेबल यानी जिसे हम हासिल कर सकते हैं, हासिल किया हुआ या प्राप्त किया हुआ, ठीक है। Setting goals that can be completed in the designed period of time. ऐसे गोल्स, ऐसे मकसद, सेटिंग गोल्स यानी गो, ऐसे मकसद बनाना जो that can be completed in the design period of time, जो हमने जो सोचा हुआ पीरियड ऑफ टाइम है ना, उसी में वो कंप्लीट हो जाएगा। ऑफन, अक्सर, these goals may act like stepping stones to help meet broader goals that further define a career. ये गोल क्या करते हैं, अक्सर ये गो, ये मकसद हमें क्या करते हैं, स्टेपिंग स्टोन की तरह काम करते हैं। मतलब हमारे घर पा घर के आसपास जो सुरक्षित सड़क बनाने के लिए पत्थर लगाए जाते हैं ना, उन पत्थरों की तरह ये काम करते हैं हमें ब्रॉडर गोल्स बनाने के लिए। अगर हम छोटे मकसद के लिए कड़ी मेहनत करते हैं तो वो छोटा सा मकसद हमें क्या करता है, ब्रॉडर गोल्स मतलब कि बड़े मकसद से मिला देता है। That further define a career, जो आगे चल के हमें क्या बताता है, एक करियर बताता है। फर्दर मतलब कि आगे चल के हमें क्या डिफाइन यानी बताना, आगे चलकर हमें एक करियर बता देता है, हमारे भविष्य के लिए कुछ बेहतर चीज़ें बता देता है। एज अ स्टूडेंट, एक स्टूडेंट होने के खातिर, मतलब एक स्टूडेंट होने के नाते, एक शिष्य होने के नाते, we can't become a president, हम राष्ट्रपति नहीं बन सकते। प्रेसिडेंट मतलब राष्ट्रपति, हम राष्ट्रपति नहीं बन सकते। अब प्राइम मिनिस्टर, मुख्यमंत्री भी नहीं बन सकते। But can hope to reach those heights in future, लेकिन फ्यूचर, भविष्य में उन ऊंचाइयों तक, those Heights, उन ऊंचाइयों तक रीच पहुंचने की हम उम्मीद कर सकते हैं। होप यानी उम्मीद।
हम ऐसा उम्मीद कर सकते हैं प्राइम मिनिस्टर बनने की या प्रेसिडेंट बनने की, मुख्यमंत्री या राष्ट्रपति बनने की हम क्या कर सकते हैं, उम्मीद कर सकते हैं। अभी तो नहीं बन सकते पर आगे बनने की उम्मीद कर सकते हैं। तो अचीवेबल का मतलब यही होता है कि हासिल करना। एक गोल हम जब जो कोई मकसद बनाते हैं, कोई गोल बनाते हैं ना, सेट करते हैं कोई गोल, तो जब हम क्या करते हैं, सिर्फ हासिल करने के बारे में सोचते हैं, तो इसी का मतलब क्या होता है, अचीवेबल, सोचना, किसी ऊंचाई तक पहुंचने के बारे में सोचना। रियलिस्टिक यानी हकीकत को पसंद करना, हकीकत जानना। It is important to create goals that are within one's current skill set or area of expertise. It is important to create goals. Goals बनाना, मकसद बनाना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। That are within one's current skill set or area of expertise, जो किसी के मौजूदा कौशल सेट या महारतियों के बीच में हो। Building expertise takes time. Building बनाने वाले महारथी क्या करते हैं, वक्त लेते हैं, बहुत वक्त लेते हैं। So expecting to become an expert in a short amount of time is unrealistic. तो ऐसा एक्सपेक्ट करना, ऐसा उम्मीद लगाना, ऐसी उम्मीद लगाना कि हम बन जाएंगे महारथी, हम महारथी बन जाएंगे in a short और अमाउंट ऑफ टाइम, कुछ ही आ, मतलब टाइम में, थोड़े ही टाइम में अगर हम ऐसा सोचते हैं कि हम महारथी बन जाएंगे किसी चीज़ में, तो ये क्या है, अनरियलिस्टिक है, यानी कि ऐसा हकीकत में नहीं हो सकता, बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो सकता। ये अनरियलिस्टिक बात है कि हम थोड़े से ही वक्त में क्या हो जाएंगे, किसी स्किल को लेकर, किसी हुनर को लेकर महारथी बन जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। Being realistic will make it easy to be successful at attaining goals. Being realistic मतलब कि सच्चाई को जानने वाला बनना, will make it easy, क्या करेगा, आसान कर देगा, to be successful at attaining goals, हमारे मकसद को प्राप्त करने में, हमारे मकसद को हासिल करने में क्या करेंगे, हमारे लिए इजी बन जाएगा अगर हम सच्चाई को जानने वाले बन जाएंगे तो। मतलब अगर हमें ये समझ में आ जाएगा कि थोड़े से वक्त में हम क्या माहिर नहीं बन सकते किसी काम में, तो हम इस बात को अगर मान लेंगे ना तो हम क्या हो जाएंगे, जल्दी ही सक्सेसफुल हो जाएंगे। जितना टाइम हमें लगता है किसी चीज़ को सीखने में, उतना टाइम हमें उसे ची-, उस चीज़ को सीखने में देना ही चाहिए, वरना गड़बड़ हो जाएंगी। If defensive, defensive का मतलब होता है, यहाँ पर दिया हुआ है जस्टिफिकेटिव, मतलब कि किसी चीज़ को जज करना।
किसी चीज़ को जज करना। इफ़ अगर हम किसी चीज़ को जज कर रहे हैं एंड not aggressive और आक्रामक नहीं है, आक्रामक नहीं है the goal perhaps lacks realism. Perhaps का मतलब होता है शायद, लेक्स का मतलब होता है कमी और रियलिज्म का मतलब होता है सच्चाई। तो क्या हो सकता है, हमारे मकसद शायद सच्चाई की कमी को बताते हैं अगर हम किसी चीज़ को जज कर रहे हैं और आक्रामक नहीं है तो। We must have the clear picture in mind and must have the ability to adhere to that picture. We must have, हमारे जहन में होता है clear picture of mind in picture in mind, हमारे जहन में एक साफ तस्वीर होती है, मतलब होनी चाहिए, हमारे जहन में एक साफ तस्वीर होनी चाहिए। And must have the ability, और उतनी काबिलियत भी होनी चाहिए टू अधीर। अधीर का मतलब होता है बाइंड, मतलब कि जोड़ना, बांधना किसी चीज़ को। To adhere to that picture, और उस तस्वीर को बांधने की, जोड़ने की हमारे अंदर काबिलियत भी होनी चाहिए। पहले तो हमारे जहन में एक साफ़ तस्वीर होनी चाहिए, मतलब कि हमें फ्यूचर में क्या करना है, हमें क्या बनना है, हमें उसकी प्लानिंग कैसे करनी है, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने पहले से सोच के रखना चाहिए और बाद में उन सारी चीज़ों को पूरा करने के लिए हमारे अंदर एबिलिटी मतलब कि काबिलियत भी होनी चाहिए। ठीक है, इस पैराग्राफ में ज़्यादा कुछ नहीं, छोटा छोटा सा बताया गया है कि रियलिस्टिक यानी सच्चाई को जानने वाला बनिए। ये क्या होता है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है हमारे लिए मकसद बनाना। अगर और किसी क्या जो किसी के मौजूदा कौशल या महारथियों के बीच में हो, ऐसा मकसद हमें बनाना चाहिए। जो हमारे घर का काम करते हैं ना, बांध काम करने वाले मज़दूर जो होते हैं ना, बिल्डिंग एक्सपर्टाइज, बिल्डिंग बनाने वाले महारथी लोग जो होते हैं ना, वो बहुत टाइम लेते हैं घर बनाने के लिए। तो अगर हम और वो बहुत सुंदर घर बनाते हैं, हम अगर सुंदर घर देखते हैं तो हम खुश हो जाते हैं ना। तो वैसे ही अगर हम सोचते हैं, ऐसा सोचते हैं कि कम टाइम में, छोटे वक्त में हम क्या करना चाहेंगे, किसी हुनर में महारथी बन जाएंगे, तो ये क्या है, बिल्कुल ही अनरियलिस्टिक बात है, ये बिल्कुल ही हकीकत में ऐसा नहीं हो सक हो सकता। और जितना हम सच्चाई को जानने वाले बनेंगे ना, तो ये और ज़्यादा आसान हो जाएगा हम हमारी ज़िंदगी में हमारे मकसद को पाने के लिए, क्योंकि हम तब क्या करेंगे, सब्र करेंगे, मतलब हम थोड़ी सी हमारे अंदर सफ़र वाली शक्ति लाएंगे। और अगर हम फेल भी हो गए ना, हम बार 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 ट्राई करेंगे और फिर महारथी बनेंगे। हम एक ही बार में महारथी नहीं बन सकते। और अगर हम किसी चीज़ को जज कर रहे हैं और आक्रामक नहीं है ना, तो फिर क्या हो जाएगा, शायद ऐसा हो सकता है कि हमारे मकसद में शायद सच्चाई की कमी है, कि हम एक्सपर्ट नहीं बन पा, मतलब एक्स ऐसा सोच नहीं पा रहे कि इसमें टाइम लगेगा और उसको वक्त नहीं दे रहे हैं। हम शॉर्ट टाइम में महारथी बनना चाहते हैं। तो ये क्या है? अनरियलिस्टिक बात है। ऐसा हकीकत में नहीं हो सकता कि शॉर्ट टाइम में कोई महारथी बन गया। हमें क्या करना चाहिए? हमारे जहन में पहले ही हमें सोच के रखना चाहिए कि हमें क्या करना है, हमें किस तरह से करना है और पूरी परफेक्ट प्लानिंग तस साफ़ सुथरी तस्वीर हमारे जहन में होनी चाहिए, हमारे दिमाग में होनी चाहिए। और हमारे अंदर वो एबिलिटी, वो काबिलियत भी होनी चाहिए कि हम उस पिक्चर को क्या कर सके, उस तस्वीर को एक साथ जोड़ सके। मतलब ऐसा ना कि हम पहले टेंथ करेंगे, फिर ट्वेल्थ करेंगे, उसके बाद हम जो आगे हमारे कोर्सेस हैं वो करेंगे, फिर डॉक्टर बनेंगे और फिर इंजीनियर बनेंगे। या फिर टेंथ के बाद डायरेक्टली डॉक्टर या इंजीनियर नहीं बन सकते, है ना? शॉर्ट टाइम में हम किसी भी चीज़ में महारत हासिल नहीं कर सकते, यही रियलिस्टिक का मतलब होता है। टाइम बाउंड, वक्त की पाबंदी, मतलब हर काम एक वक्त पर करना। सुबह हमारा खाने का एक अलग वक्त होता है, दस बजे समझो हम नाश्ता करते हैं। दोपहर का खाने का अलग वक्त होता है, दो बजे हम क्या करते हैं, खाना खाते हैं, दोपहर का लंच करते हैं। और रात के खाने का हमारा अलग वक्त होता है, शायद हम आठ बजे या नौ बजे क्या करते हैं, डिनर करते हैं हमारा। तो हर चीज़ का एक वक्त होता है, उसी को कहते हैं टाइम बाउंड, यानी वक्त का पाबंद होना। ठीक है। Establish time parameters around each goal, लक्ष्य के आसपास, मकसद के आसपास टाइम पैरामीटर स्थापित करना, टाइम पैरामीटर लगा देना, मतलब टाइम को मापना। अब मैं फॉर एग्जांपल ऐसा बोल सकती हूँ कि अगर हमारे पास एक चार पेज का लेसन है कोई, तो हम उसके लिए टाइम लगाएंगे, टाइम पैरामीटर्स उसके लिए वक्त को हम नापेंगे कि फोर पेज लेसन के लिए हमें रीड करने के लिए हमें कितना वक्त चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी मिनट्स, मतलब फाइव मिनट में एक पेज हम क्या कर लेंगे, रीड कर लेंगे। इसी को कहते हैं टाइम पैरामीटर्स, मतलब वक्त को नापना। टाइम बाउंड का मतलब वक्त का पाबंद होना। तो हमें क्या करना चाहिए, इस्टेब्लिश करना चाहिए। क्या कर, इस्टेब्लिश यानी स्थापित करना चाहिए। क्या स्थापित करना चाहिए, टाइम पैरामीटर्स, वक्त का टाइम पैरामीटर्स स्थापित करना चाहिए। किसके पास, हमारे मकसद के आसपास। ठीक है। As it will help increase focus and accountability, जैसे ये क्या करेगा, हमारी मदद करेगा टू इंक्रीज, इंक्रीज यानी बढ़ाने में, क्या बढ़ाने में, फोकस, फोकस यानी ध्यान केंद्रित करने में, एंड अकाउंटेबिलिटी यानी जवाबदेही में, जवाबदेही में और ध्यान के, ध्यान केंद्रित करने में, इन चीज़ों में क्या करेगा, ये हमारी मदद करेगा। टू रिड्यूस वेट, वज़न घटाने के लिए, वेट यानी वज़न, रिड्यूस यानी घटाना, वज़न को घटाने के लिए।
We know how to go about it हमें पता है वज़न को कैसे कम करना है। बट लेकिन without consistent time bound action without consistent time bound action वक्त पर हर काम करने के बिना, लगातार वक्त पर हर काम करने के बिना it never becomes a reality ये सच्चाई नहीं बन सकता। मतलब कि अगर हमें वज़न घटाना है तो हमें पता है वज़न कैसे घटाते हैं, लेकिन हम लगातार जो है वक्त पर काम नहीं करेंगे ना तो फिर ये कभी क्या हो सकता है रियलिटी सच्चाई नहीं बन सकता, ये हकीकत नहीं बन सकता, हम कभी भी वज़न नहीं घटा सकते। It may be exercise उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगी? एक्सरसाइज करना पड़ेगी, यानी वर्जिश करना पड़ेगी, हमें जॉगिंग वगैरह वॉकिंग वगैरह करनी पड़ेगी डाइट करनी पड़ेगी, यानी खाने पर कंट्रोल करना पड़ेगा एंड स्ट्रेस फ्री थाट्स और थाट्स यानी ख़यालात स्ट्रेस फ्री यानी टेंशन फ्री टेंशन फ्री ख़यालात अपने जहन में रखना पड़ेंगे, अपने दिमाग में टेंशन फ्री रखना पड़ेगा अपने माइंड को, ठीक है? All this have to be practiced and implemented without hesitation, doubt or indifference, but within a deadline. All this, ये सब have to be practiced, मतलब कि ये सब हमें प्रैक्टिस करना पड़ेंगे और इम्प्लीमेंटेड लागू करना पड़ेंगे विदाउट हेसिटेशन बिना किसी हिचकिचाहट के डाउट के मतलब कि शक, संदेह, बिना किसी संदेह के और इनडिफरेंस इनडिफरेंस बिना किसी लापरवाही के। इनडिफरेंस का मतलब होता है लापरवाही, बिना किसी लापरवाही के। हमें क्या करना पड़ेगा? ये लागू करना पड़ेगा। बिना किसी हेसिटेशन यानी कि बिना किसी हिचकिचाहट के, बिना किसी हिचकिचाहट के, बिना किसी शक के और बिना किसी शक के और बिना किसी लापरवाही के। लेकिन लेकिन विद इन अ डेडलाइन एक वक्त की मुद्दत के अंदर विद इन यानी के अंदर और डेडलाइन यानी एक वक्त की मुद्दत के अंदर। एक वक्त की मुद्दत मतलब हमें सेट करना पड़ेगा कि हमें दो महीने डाइट करना है या तीन महीने डाइट करना है, हमें एक महीना एक्सरसाइज करनी है या दो महीने एक्सरसाइज करनी है है ना? और हमें मेडिटेशन करना पड़ेगा, स्ट्रेस फ्री थाट्स के लिए क्या करना पड़ेगा? मेडिटेशन करना पड़ेगा, यानी ध्यान नहीं, खामोशी से बैठ जाते हैं और ऐसे ध्यान ध्यान जमाते हैं बिना किसी आवाज़ और बिना किसी आँखें खोले। उस तरीके से हमें एक डेडलाइन के अंदर, एक वक्त की, एक वक्त के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ।
विजन्स यानी कि दृष्टि, नज़रिए, विशेष इच्छाएँ, इंटेंशंस, इरादे एंड ड्रीम्स और सपने आर ऑल वैल्यूबल, सभी बहुत ज़्यादा कीमती है। They spark of imagination and encourage us to define where we want to reach. They spark of, ये जगाते हैं इमेजिनेशन, हमारी कल्पनाओं को जगाते हैं, एंड इनकरेज और हमें हौसला देते हैं, to define where we want to reach, कि हम कहाँ पहुँचना चाहते हैं ये हमें बताते हैं। क्या ये सारी चीज़ें, ये नज़रिए, ये इच्छाएँ, ये इरादे और ये सपने हमें क्या करते हैं, हमारी कल्पनाओं को जगाते हैं, हमारी सोचने की शक्ति को जगाते हैं और हमें हौसला देते हैं। इंकरेज अस मतलब कि हमें हौसला देते हैं ये बताने के लिए where we want to reach, हम कहाँ पहुँचना चाहते हैं ये बताने के लिए वो हमें हौसला देते हैं। In order to get there, और वहाँ पहुँचने के लिए, हाउएवर जैसे तैसे, we need to bring life images, हमें क्या करना पड़ेंगे, ज़िंदगी की तस्वीरों को एक साथ लाना पड़ेगा। Down to earth and plan to execute our strategies. Down to, down to earth यानी reality and plan to execute, plan to execute, execute का मतलब यहाँ पर होता है टू कैरी आउट और बाहर लाना। स्ट्रेटजीज का मतलब होता है प्लान ऑफ एक्शन, कुछ करने का प्लान करना, ठीक है। डाउन टू अर्थ रियलिटी को बाहर लाना और कुछ कर दिखाना। The quality and quantity of energy we put forth directly impact the results. जो एनर्जी की क्वालिटी और क्वांटिटी, क्वालिटी यानी खासियत, क्वांटिटी यानी गिनना, जिसे हम गिन सकें, क्वांटिटी यानी गिनने को कहते हैं, one two three four, okay, और क्वालिटी यानी खासियत, विशिष्टता, विशेषता। जो एनर्जी की खासियत और खासियत और गिनाव है ना, वो जो हम सामने रखते हैं, मतलब कि एनर्जी की गिनाव कैसे बोलेंगे हम, क्वांटिटी ऑफ एनर्जी मतलब हम दो घंटे काम कर रहे हैं, तीन घंटे काम कर रहे हैं, इसे बोलेंगे क्वांटिटी ऑफ एनर्जी जो हम सामने रखते हैं। We put forth, we put forth का मतलब होते हैं, होता है सामने रखना। जो हम सामने रखते हैं वो क्या होता है, डायरेक्टली इम्पैक्ट दी रिजल्ट्स, हमारे रिजल्ट के ऊपर उसका असर पड़ता है। हम जितनी ज़्यादा एनर्जी लगाएँगे उतना अच्छा हमें रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। Life is something like a trumpet, हमारी लाइफ जो है ना वो कुछ ट्रम्पेट की तरह है, समथिंग लाइक मतलब कुछ ट्रम्पेट की तरह है, ट्रम्पेट यानी शहनाई की तरह है। If we do not don't put anything in, अगर हम उसके अंदर कुछ नहीं डालेंगे ना, we can't get anything out, हम कुछ बाहर नहीं ले पाएँगे, हम कुछ हासिल नहीं कर पाएँगे। मतलब अगर हम कुछ एफोर्ट्स वगैरह नहीं देंगे ना हमारी, हमारे मकसद को हासिल करने के लिए, हमारी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तो हमें कुछ भी में नहीं मिलेगा। हमें एनर्जी लगानी ही पड़ेगी, ठीक है? इसका छोटा सा मतलब यही होता है। Success is a walk in the dark. ये जो सक्सेस होती है, ये जो सफलता होती है, ये किस चीज़ का नाम है? ये अंधेरे में चलने का नाम है। वॉक इन the dark, अंधेरे में चलने का नाम है सफलता। Finding the right footing, finding the right footing मतलब कि सही कदमों पर चलना। Precisely mastering the skills and getting to the next place. All depends on how we approach and tackle the problem. Precisely का मतलब होता है एकदम सही, एकदम सही, आ, मतलब सही रास्ते पर चलना और एकदम सही काम करना। मास्टरिंग दी स्किल्स यानी किसी हुनर में महारत हासिल करना। मास्टरिंग दी स्किल्स मतलब किसी हुनर में महारत हासिल करना। And getting to the next place का मतलब होता है और अब उस से आगे बढ़ना, उस जगह से आगे बढ़ना, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं? सक्सेस की तरफ जाना कहते हैं। All depends on how we approach and tackle the problem. ये सब किसके ऊपर डिपेंड होता है? ये सब इसके ऊपर डिपेंड होता है कि हम किस तरह से अपनी प्रॉब्लम्स को अप्रोच और टैकल करते हैं। अप्रोच का मतलब होता है सोचना, हम किस तरह से अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में सोचते हैं, और टैकल का मतलब होता है जूझना, हम किस तरह से अपनी प्रॉब्लम से जूझते हैं। इसी के ऊपर ये सारी चीज़ें, मतलब सही रास्ते को चुनना, एकदम सही काम करने को चुनना और किसी हुनर में महारत हासिल करने को करना और उस जगह से आगे बढ़ना, ये सब इस चीज़ पर डिपेंड होता है कि हम किस तरह से अपनी प्रॉब्लम को के बारे में सोचते हैं और किस तरह से अपने प्रॉब्लम से जूझते हैं और किस तरह से अपने प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अपने प्रॉब्लम को हम किस तरह से हैंडल करते हैं। The best way to get from where we are to where we want to be is the is to find the footing of our next step. सबसे बेहतर तरीका to get from where we are, वहाँ से आगे जाने का, to where we want to be, जहाँ जहाँ पर हैं हम वहाँ से हम कहाँ जाना चाहते हैं ये जानने का, is to find the footing of our next step. ये क्या है? हमारे आगे बढ़ नए स्टेप को, अगले स्टेप को, अगले कदम को जानने का एक तरीका है। When we take the next step, जब हम अगला कदम लेते हैं, it should support and hold us without a crack. वो हमें क्या करना चाहिए? मजबूती से पकड़ना चाहिए और बिना किसी दरार के हमें उसे होल्ड करना चाहिए, उसे संभालना चाहिए, ठीक है। इस पैराग्राफ का मैं आपको थोड़ा सा ये इत्र विचित्र पैराग्राफ था, इसका मैं आपको सरल सरल से बता देती हूँ सारा सा।
ठीक है? Success is a walk in the dark. Success जो है, सफलता जो है वो अंधेरे में चलने का नाम है और सही रास्ता, सही चीज़ों को चुनना, सही काम करना और किसी किसी हुनर में महारत हासिल करना, मास्टरिंग दी स्किल, किसी हुनर में महारत हासिल करना और उससे आगे बढ़ जाना। मतलब हम जिस जगह पर है, मतलब हम में जितनी कैपेसिटी है किसी चीज़ को करने की, अगर हम उसको बार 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 करेंगे तो हम क्या होंगे, उस चीज़ में और ज़्यादा बेहतर होते चले जाएंगे। मगर अगर मुझे लिखने का शौक़ है और मेरी राइटिंग ख़राब है और मैं रोज़ रोज़ एक एक ही वर्ड लिख रही हूँ, तो मैं क्या कर रही हूँ, अपनी राइटिंग को सुधार रही हूँ, मतलब मैं उस चीज़ से आगे बढ़ रही हूँ। तो ये सब किस चीज़ के ऊपर डिपेंड होता है, ये सब चीज़ इस चीज़ पर डिपेंड होता है कि हम अपनी प्रॉब्लम के बारे में कैसे सोचते हैं और उससे कैसे जूझते हैं, मतलब उसको कैसे सॉल्व करते हैं। इस सब चीज़ों के ऊपर ये सारी हमारे मसले होते हैं ना, वो डिपेंड होते हैं सिर्फ हमारे प्रॉब्लम सॉल्विंग की स्किल पर। और सबसे बेहतर तरीका क्या होता है कि जहाँ पर है हम और हम जहाँ पर है और जहाँ से जहाँ हम जाना चाहते हैं, ये सोचना, मतलब हम जहाँ हैं और जहाँ हम जाना चाहते हैं, ये इस डिफरेंस के बारे में सोचना, ये क्या है, सबसे बेहतर तरीका है to find the footing of our next step, हमारे अगले कदम को ढूंढने का, हमारे अगले कदम को पहचानने का। जब हम अपना अगला कदम लेते हैं ना, तो फिर हमें क्या करना चाहिए, उस पर सपोर्टिंग मतलब रहना चाहिए, उस पर डट डट कर और उसको बिना किसी दरार के, बिना किसी मसले के उसे होल्ड करना चाहिए, उसे संभालना चाहिए। ठीक है। अरे मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ये स्पीच थी तुम्हारे लिए, तुम्हारा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए। ठीक है। इससे तुम्हें, इस चैप्टर में तुम्हें मज़ा तो आएगा क्योंकि इसमें तुम्हारे ही लिए मोटिवेशन भर भर कर दिया हुआ था, हर लाइन में मोटिवेशन था। ठीक है। ओके ओके चैम्पियंस, अगर आपको ये लेसन समझ आ गया हो तो और आपने इससे अच्छी सीख ली ली होंगी ना, तो आप भी बन जाएंगे बोर्ड चैम्पियन। ठीक है। ना समझ आया हो तो वीडियो फिर से देख लीजिए और कुछ डाउट हो तो कमेंट कीजिए। कोई वर्ड मीनिंग ना समझ में आई हो ना तो कमेंट कीजिए। Mirza madam तो आपको पसंद आ ही गई होंगी, आपको तो Mirza madam के लिए एक लाइक करना ही पड़ेगा। ठीक है, एक लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। कल मैं आपके लिए इससे बढ़िया वीडियो तैयार करके लाऊंगी। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।